जो दो हम question number 23 का जो है वो बी पार्ट हम start करने लगए है बी पार्ट हमारे पास था कि हमने question number 23 को question number 23 को हमने change करना है इसमें floating point representation method की मतल से इसको represent करना है तो उसके लिए पहले step में हम जा करेंगे पहले step में हम करेंगे changing integral and fractional part into binary दोनों को binary में change कर लेते हैं तो पहले integral part को कर लेते हैं तो integral part change होते हो जाएगा to 3 the 6, 0 to 8 the 16, 0 to 1 the 2, to 5 the 10, to 4 the 8, 0 to 7 the 14, to 7 the 14, 0 to 3 the 6, to 8 the 16, 1 to 1 the 2, to 9 the 18 to 9 the 18, 1 to 4 the 8, 1 to 2 the 4, 0 to 1 the 2, 0 तो यह हमारे पास बच्चों change हो गया है यह हमारे पास इसकी binary आ गई है और binary मेरे पास इसकी क्या आई है 1, 0, 0 1, 1, 0 1, 0, 0, 0, 1 यह हमारे पास नमारे इसकी binary आ चुकी है अब हम simple क्या करेंगे जी अब हम simple इसको बच्चों यह करेंगे हम इसके fractional part की binary को बना लेंगे तो fractional part इसका क्या है 0.9 तो 0.9 की binary क्या होगी तो उसके लिए मैंने आपको method उदाया था कि हम 2 multiply 0.9 करेंगे और यहां में हमारे पास इसका result आएगा 1.8 इसमें से integral part कौन सा होगा integer और fractional कौन सा होगा तो इसका आएगा हमारे पास 1.6 इसमें integer 1 है और fractional part 0.6 है आप 0.6 को दुबारा कुछ के साथ multiply करेंगे तो मारे पास आएगा 1.2 जैसे मारे पास बचो 1.2 आएगा तो 1.2 में integer 1 है और जो fractional part है वो है 0.2 अब 2 को 0.2 के साथ multiply करेंगे जैसे हम 0.2 के साथ multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 0.4 इंटिजर 0 है ये 0.4 है फीक है हम इसे आगे भी कर सकते हैं लेकि इतना बहुत है फीक है जी तो अगर हम इसको आप लिख लें तो ये क्या बन जाएगा ये मारे पास बचो बन जाएगा 1, 1, 1, 1 तो ऑर 0 आएगा हम इसको ऑफ बन जाएगा बन जाएगा तो सिंपल क्या करें रिखें उसके बाद हम ज्या करेंगे अपना इसको फ्लोटेंग पॉइंट करेंगे सर्व सामा कि यहां पर जब बच्छो आपको नजर आ रहा है तो यहां पर मैं इन दोनों को कमबाइड करके लिखने लगाँ हमारा प्वेस्टें था इसकी बाइबरी मारे पास आई है 1001101001.1110 ठीक हो गया बच्छो अब मैं पॉइंट को यहां से फ्लोट करने वाला हूं कि अब आप यहां से पॉइंट को फ्लोट करने वाला हूं बच्छो तो यहां से अगर बहुत से देखें तो पॉइंट को हमने यहां से यहां पर लेकिया रहा है मन के बाद तो लेकिया आजाती है 1.00110110110110110110 अब इसके साथ हम एक्स्पोनेंट लगा देगे तू कि पांजी नमर है तो पावर गया होगी हम हमने पॉइंट को कितने पांजी तो पांजी तो श्रूनली पर अपॉइंट यहां पांजी होगा है वारा अब आप इसको शिंपल जोगा है वह रिट्रीछ एंगे फ्लूट पार जो मरी को आप पर उसमें बादाया गया है उसमें सबसे पहले हमें बादा रहा तक तीन चीज यहां यह एक जाहिए होता है सांड और साइन क्या है इसका माइनस जान में क्या करेंगे माइनस वन में अब बता है मैंने गुसके लिए हूं के लिए जी जीरू फिका इसका एक्सकोनें को एक्स्पोनेंट पच्छो इसका 10 है तो 10 की अगर हम binary करेंगे तो वह मारे पास आएगी 001010 यह 6 डिजेट में आएगी 10 की binary इसको बिनाना है यह बारा रूल है कि हमें 6 डिजेट यह एक्स्पोनेंट जाएगी सब्सक्रासबर करें इसके बादशनिया 9 इसके बारा छाइए क एक्षाइऑ 15 यहां तक जाएगा तो इनको हम लिख लिख लेते हैं सबसे पहली जो है वह है साइन विट वह मर्बास क्या है वन इक हो गया उसके बाद है श्क्षपे एक्सपोनेंट गया मर्बास यह जीरो जीरो बान जीरो उसके बाद है नाइव इंडिया तो मैं डीजियों की नाइटिट्स ही हैं वो लिख लेते हैं 0011 0000 लेजी यहां पर हमारा क्वेस्टिन क्या हो जाता है खत्र हो जाता है हमने अपने क्वेस्टिन को फ्लोटिंग पॉइंट इप्रेशन की मदद से सॉल्व कर लिया है सबसे पहले हमने क्या करना है हमने इंटेगरल और फ्रेक्सिनल पार्ट को बावर जिससे करेंगे उसके बार उन्यवाशन की बावर किरेंगर है जयसे हम पॉइंट को फ्लोट करेंसे क्याया है हमें बारे पास हम बैस कि पावर चैंट आजिए भावर घृत्र है में पीलिग्ट सिंपल में लिख लेंगे और यह हमारी रिप्रेजेंटेशन का मैटड हो जाएगा ठीक है यह बहुत सिंपल तरीका है आप इसको एक दफा देख लें जी बच्चो तो अब आप लोग आ जाओ वक्षिन नमबर 23 के सीपाट की तरफ यह इसका लास्केशन है यह अभी करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे इसको बाइरी में चेंज करें लेते हैं ठीक है में चेंगे में आप ना स tempi एक भाशाना चूंत 2-4 to 9-18, 2-1 the 2, 1 पस्किया, 2-1 the 2 to 4-8, 2-5 the 10, 1 पस्किया, 2-7 the 14, 2-4, 1 पस्किया, 2-3 the 6, 2-6 the 12, 0 पस्किया, तो लेकिए माले पास इसकी पाइंगी आगी है और पाइंगी पाइंगी माले पास इसकी आगी है लेकिंग्यटि आप यह मारे पास इसकी पाइंगी है ऐगी है बाइंगी में चेंज खाले तो इसका है तो इसकी बांटिक्प्लाइ करते हैं मारे पास आ जाता है 1.2 ठीकर मचोई जयादिर है कि इसमें इंडीजियर क्या है और फ्रेक्शनल पार्ट क्या है इसमें बाण है और फ्रेक्शनल बाट एक अब हम जिरो पॉइंट टू को टू के साथ में टिकलाइ करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा जिरो कॉइंट फॉर इसमें जिडो है और ये फोर है अब 0.4 को दू के साथ के अनिकलाइ करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 0.8 इसमें जिरो है और इसमें यहां पे हम पॉइंता है थे यह पर आपके विए पर फिर्या करेंगे है तो दॉन में कि था इसाल भूंड है और सकाव प्रम सान से पहले हैं प्रफिट्रू ने करना ठीक है है तो हमारे पास इसकी बार्म यह टीक हो गया उसको आंप लिख लेंक अब शुद इसको मिया मैं अब प्रश्ट से लिए जाए प्रश्ट से लिए प्रश्ट से लिए प्रश्ट से लिए अगर आप देखने हैं प्रश्ट से लिए प्रश्ट से लिए प्रश्ट से लिए मैंने आपको बताया था कि इसका साइंट मैंने तो इसकी बीट साइंट की जो बिट सांगी वह और पास 001011 एक बच्चों यह मारे पास इसका एक्समेंट आगी है अब हम इसका बेटी दिए लिखे लिखेंगे बेटी के इसका जहां से हम 9 बिट्स लिखेंगे तो 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4, 7, 8, 9 यह लिखे लिखे लिखेंगे हैं 0011 0011 आप इसको रिक्रिदेट कहलेते हैं जो लास्ट एक है मारी क्वेस्टन का हमें पता है कि फिर्स वीडियो है वो साइन भी होती है इस वैस्टन का माइनस नहीं है तो हम इसको बान लिखेंगे आगे है शिक्स बिट एक्स्पोनेंट और एक्सपोनेंट मारी क्वेस्ट कहले है 001 001 और आगे है 9 बिट मैंट पीजिया वो मारी क्वेस्ट कहले 001 0000 नहीं दी यहां पर हमारा क्वेस्टन क्या जाता है खतम हो जाता है इसके साथ ही बच्चो हमारा चैप्टन नबर